प्रिय विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो में रस पर चर्चा करेंगे कि रस का क्या अर्थ है, उसका स्वरूप कैसा है, उसके कौन कौन से अवयव है आदि बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम रस किसे कहते हैं, क्या अर्थ है रस का? तो सामान्य जीवन में तो रस शब्द का प्रयोग कई अर्थों में किया जाता है, लेकिन साहित्य के क्षेत्र में रस का अर्थ है आनंद। रस का अर्थ क्या जाता है? आनंद। और रस को ही काव्य की आत्मा भी माना जाता है और इस आधार पर रस संप्रदाय की स्थापना भी की गई। रस शब्द की व्युत्पत्ति दो अर्थों में ग्रहण की गई है, एक तो आस्वाद के रूप में और दूसरी द्रवत्व के रूप में। ठीक है, तो सरती इति रस है का सरती इति रस है अर्थात जो शरणशील द्रवणशील है वही रस है। दूसरी है रस्यते आस्वादते इति रस है अर्थात जिसका आस्वाद किया जाए, क्या किया, जिसका आस्वादन किया जाए वही रस है। साहित्य में इसी द्वितीय अर्थ में रस को प्रयुक्त किया गया है। इस प्रकार काव्य का जो आनंद है, काव्य से प्राप्त आनंद का नाम ही रस है। इस प्रकार एक परिभाषा के रूप में हम इसे कह सकते हैं कि काव्य के पढ़ने, सुनने अथवा नाटक के देखने पर हमें जिस आनंद की प्राप्ति होती है उस आनंद का नाम ही रस है। तो यह स्पष्ट है कि साहित्य में रस शब्द आनंद के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है और रस शब्द को अलग-अलग विद्वानों ने अपने अनुसार परिभाषित करने का प्रयास किया है। आचार्य भरत मुनि ने रस सूत्र प्रस्तुत किया। किसने दिया रस सूत्र? आचार्य भरत मुनि। छोटा क्वेश्चन यह भी पूछा जा सकता है कि रस सूत्र के प्रणेता कौन है, किसने दिया है, तो वह है आचार्य भरत मुनि। और वह रस सूत्र क्या है? देखिए रस सूत्र क्या है, विभाव अनुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति। अर्थात विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। इन सभी के संयोग से ही रस निष्पन्न होता है। रस संप्रदाय को भरत मुनि से ही शुरू माना जाता है। नाटक के देखने, काव्य के पढ़ने से दर्शक या श्रोता को आनंद कैसे प्राप्त होता है, इसकी व्याख्या उन्होंने अपने रस सूत्र में की है। तो उनका जो रस सूत्र बहुत ही प्रसिद्ध है और उन्होंने कहा विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। और इस सूत्र को समझाने के लिए ही उन्होंने रस के अवयव दिए हैं। रस के अवयवों का उन्होंने उल्लेख किया है और उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से अनेक व्यंजनों से युक्त अन्न का भोग करते हुए मनुष्य आनंद प्राप्त करता है, उसी प्रकार से विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से संपन्न स्थायी भावों का आस्वादन करता हुआ सहृदय जन रस का आनंद लेता है। और आचार्य विश्वनाथ ने तो रस का स्वरूप भी स्पष्ट किया है। उन्होंने रस के बारे में कहा है कि रस अखंड है, स्वयं प्रकाश आनंद है, चिन्मय है, लोकोत्तर चमत्कार है, वेदांतर स्पर्श शून्य है और ब्रह्मानंद सयोदर है। इस प्रकार से व्यवहारिक अर्थ में रस वह है जिससे आनंद की प्राप्ति हो। अर्थात जिस काव्य, नाटक आदि से हमें जो आनंद प्राप्त होता है उसका नाम ही रस है। रस को अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग प्रकार से परिभाषित किया है। अब रस के जो भेद है वो ग्यारह भेद माने जाते हैं, लेकिन पहले उनको नौ ही माना जाता था और दो भेद उसके अलग से हैं, जैसे श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, बीभत्स, अद्भुत और वात्सल्य, ठीक है। वात्सल्य भी भक्ति और शांत रस है, ठीक है। तो उनका जो स्थायी भाव है वात्सल्य का और भक्ति का, उसमें तो पुत्र विषय कृति उसका स्थायी भाव है और उसका जो स्थायी भाव है वह है भगवत विषयक रति, ठीक है। तो एक तरह से वो श्रृंगार रस के अंतर्गत ही परिणत हो जाते हैं। तो इस प्रकार टोटल इनकी संख्या ग्यारह हुई, वैसे नौ मानी जाती है और स्थायी भाव भी संख्या में नौ ही है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति है, हास्य का हास्य है, करुण रस का स्थायी भाव शोक है, रौद्र का क्रोध, वीर का उत्साह, भयानक का भय, बीभत्स का जुगुप्सा, अद्भुत का विस्मय, ठीक है। तो ये इनके स्थायी भाव हुए और जो शांत रस है उसका स्थायी भाव निर्वेद है। अब आते हैं हम रस के अवयव, कि रस के कौन कौन से अवयव माने जाते हैं। तो भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में एक सूत्र दिया जो मैंने चर्चा की है। यह सूत्र कौन सा है? विभाव अनुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति। अर्थात विभाव अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। किंतु सबसे पहले हम स्थायी भाव का ज्ञान आवश्यक है। तो इन अवयवों को समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि स्थायी भाव किसे कहते हैं, क्या है स्थायी भाव। तो सर्वप्रथम हम स्थायी भाव पर चर्चा करते हैं। सभी मनुष्यों के हृदय में कुछ भाव स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं। कि हमारे हृदय में कुछ भाव ऐसे हैं कि वो हमेशा स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं, उनका कभी भी नाश नहीं होता। वो हमारे हृदय में स्थायी रहते हैं, इसीलिए उनका नाम क्या पड़ा? स्थायी भाव, क्योंकि वे हमारे हृदय के अंदर किस प्रकार में रहते हैं? स्थायी रूप में विद्यमान रहते हैं।
और अनुकूल कारण पाकर के वो उत्पन्न हो जाते हैं और वो ही उत्पन्न होकर रस के रूप में परिणत होते हैं। इस प्रकार से जिस भाव का स्वरूप सजातीय और विजातीय भावों से तिरस्कृत न हो सके और जब तक रस का आस्वाद हो तब तक जो वर्तमान रहे वही स्थायी भाव कहलाते हैं। और इनकी संख्या मूलतः नौ है और वैसे ग्यारह मानी जाती है, ठीक है। रति, हास, शोक, जैसे मैं थोड़ी देर पहले बताया तुम्हें, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय, निर्वेद, वात्सल्य और भक्ति, ठीक है। ये सारे भाव मनुष्य में संस्कार रूप में सुसुप्त अवस्था में सदा रहते हैं, इसीलिए इनको स्थायी भाव नाम दिया गया है। अब सर्वप्रथम जो रस के अवयव है उनमें पहला जो अवयव है वह है विभाव। विभाव स्थायी भाव भी उसमें आएगा और विभाव, ठीक है। विभाव इसके दो पक्ष है, आलंबन और उद्दीपन। विभाव भाव के कारण रूप, मतलब भाव की उत्पत्ति के जो मूल कारण होते हैं उन्हीं को विभाव कहते हैं। तो विभाव उपकरण निमित्तम हेतु मृति पर्यावरण, अर्थात रति आदि स्थायी भावों का विभावन करने या उन्हें आस्वाद योग्य बनाने के कारण ये विभाव कहलाते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। तो आलंबन किसे कहते हैं, उद्दीपन किसे कहते हैं, हम इसको समझते हैं। देखो, आलंबन वे विभाव होते हैं जिनका सहारा पाकर रति आदि स्थायी भाव जागृत होते हैं, ठीक है। जिनका सहारा पाकर हमारे जो स्थायी भाव जागृत होते हैं वो ही आलंबन होते हैं। स्थायी भाव को मूलतः उद्भुत और जागृत करने वाले भाव का नाम ही आलंबन है। जैसा कि आलंबन नाम से स्पष्ट है, जिस पर अवलंबित होकर रति आदि स्थायी भाव उद्भुत हो, उन भावों का नाम आलंबन विभाव है। नायक नायिका आदि। उद्दीपन आलंबन के द्वारा उद्भूत रति आदि स्थायी भाव को उद्दीप्त या प्रखर बनाने वाला भाव उद्दीपन विभाव है। जैसे हमारे अंदर रति आदि स्थायी भाव उत्पन्न हो चुका है और उस भाव को और अधिक बढ़ाने वाला जो विभाव है वह उद्दीपन विभाव है। जैसे श्रृंगार रस में आलंबन की चेष्टाएँ उद्दीपक के अंतर्गत आएगी, पुष्प वाटिका, एकांत स्थल, केली कुंज, वर्षा, शीतल सुगंधित वायु आदि उद्दीपन का कार्य करते हैं। इस प्रकार विभाव पक्ष रस प्रक्रिया का कारण रूप है।
विभाव का अर्थ ही होता है कारण, अर्थात जिस कारण से हमारा स्थायी भाव उद्भूत हो, उस कारण को ही क्या कहते हैं? विभाव कहते हैं। जैसे शकुंतला दुष्यंत के प्रणय प्रसंग को हम ले सकते हैं। शकुंतला को देखकर दुष्यंत के मन में रति आदि भाव उत्पन्न हुआ, तो यहाँ शकुंतला क्या हुई? आलंबन, और दुष्यंत आश्रय हुआ। ठीक है, क्योंकि किसको देखकर प्रेम उत्पन्न हुआ था? शकुंतला को देखकर उत्पन्न हुआ था, इसलिए शकुंतला यहाँ क्या हुई? आलंबन विभाव, और दुष्यंत क्या हुआ? आश्रय विभाव। शकुंतला की मधुर सुंदर चेष्टाएँ, चंचल संवाद, लता कुंज, पुष्प, एकांत आदि, ये सारे क्या हुए? उद्दीपन विभाव हुए, क्योंकि इन्हीं के कारण उनके अंतर्गत उत्पन्न हुआ जो स्थायी भाव है वह और अधिक बढ़ गया। जैसे ही दुष्यंत ने शकुंतला को एकांत में देखा और शकुंतला की विभिन्न चेष्टाओं को देखा तो उनका जो प्रेम था वह प्रेम और अधिक उद्दीप्त हो गया, इसलिए यह, उनकी जो चेष्टा है उन्होंने उद्दीपन का कार्य किया। इसी प्रकार सभी रसों के उनके अनुकूल ही आलंबन और उद्दीपन विभाव होते हैं। अगला है अनुभाव। ठीक है, हम इसकी चर्चा अगली वीडियो में करेंगे क्योंकि इसमें संभव नहीं है, फिर ये अपलोड नहीं होती है।